A very good evening to all of you. सभी का वार्म वेलकम है Yet Your English Tutor पे। मेरा नाम है Aman Bahl. I hope you are doing very well. फटाफट से आज सुबह का फर्स्ट Editorial पढ़ने वाले हैं The Hindu का। क्लास को शुरू करेंगे। Beyond Border-Gavaskar इस आर्टिकल का टाइटल है। यह आर्टिकल लिखा हुआ है एक हिस्टोरिक ट्रेड अग्रीमेंट के ऊपर इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। चलिए अगला आधा घंटा इस क्लास में आप इन्वेस्ट करें। ग्रामर, वोकेबलरी, कॉम्प्रिहेंशन हर चीज़ आपको सीखने को मिलेगी। ये एक वर्कशॉप की तरह है, जो ये क्लास है ना वर्कशॉप की तरह है। तो पूरे मन से आप सीखो और जो आप सीख रहे हो इस क्विज पे अप्लाई होगा। तो आपकी लर्निंग की यार्ड स्टिक है, आपके सीखने की कसौटी है। इस क्विज में आपको पाँच में से पाँच मार्क्स मिलने चाहिए। क्लास के लास्ट में इसका सोल्यूशन मैं आपको करवाऊंगा। अभी शुरू करते हैं क्लास को। आइए कुछ नया सीखते हैं। कह रहा है Beyond Border-Gavaskar. देखिए बियॉन्ड का मतलब होता है पार और बॉर्डर का मतलब होता है एलन बॉर्डर। ये बड़ा वाला बी है, आप देख रहे हो, प्रॉपर नाउन है, किसी इंसान का नाम है। एलन बॉर्डर एक रिटायर्ड जो है ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर है, है ना। और गावस्कर आप जानते हैं, सुनील गावस्कर की बात हो रही है, रिटायर्ड इंडियन क्रिकेटर हैं। बॉर्डर और गावस्कर इन दोनों के नाम से एक ट्रॉफी चलती है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, बॉर्डर-गावस्कर ट्रॉफी, है ना, बॉर्डर-गावस्कर टूर्नामेंट। कह रहा है इस टूर्नामेंट के पार हमें जाना है, क्रिकेट से भी आगे बढ़ करके ऑस्ट्रेलिया के साथ में हमें अब ट्रेड टाइज को बढ़ाना है। आगे बात समझ में? कह रहा है Beyond Border-Gavaskar. अब देखो इससे पार कैसे जाएंगे, क्रिकेट के अलावा ऑस्ट्रेलिया से क्या करेंगे, ये पता चलेगा इसके टाइटल पैराग्राफ से। कह रहा है periodic reappraisal of the economic gains from the trade pact with Australia is pragmatic. कह रहा है पीरियोडिक होने वाला जो रीअप्रेजल है ना, देखिए रीअप्रेजल क्या होता है भाई, अप्रेजल का मतलब होता है असेसमेंट, इवेल्युएशन, किसी चीज़ का जायजा। टीचर आपकी कॉपी चेक करता है ना, तो वो आपकी कॉपी को अप्रेज करता है। और पीरियोडिक का मतलब होता है बार बार होना, हर थोड़े पीरियड के बाद होना। कह रहा है बार बार होने वाला जो रीअप्रेजल होगा, जायजा होगा, असेसमेंट होगा इकोनॉमिक गेन्स का, आर्थिक नफ़ों का, और किससे, इस ट्रेड पैक्ट से, इस आर्थिक समझौते से जो हमने किया है ऑस्ट्रेलिया के साथ, विद ऑस्ट्रेलिया। कह रहा है ये अप्रेजल इज प्रैग्मेटिक, ये अप्रेजल अपने आप में बड़ा ही प्रैक्टिकल है, बड़ा ही सूटेबल है। इस अप्रेजल की वजह से ये ट्रेड पैक्ट इंडिया और ऑस्ट्रेलिया दोनों ही कंट्रीज़ के लिए और भी ज़्यादा बेनिफिशियल हो जाता है। आई बात समझ में? अप्रेजल ग्रीन कलर में आपका सब्जेक्ट है, इज इसकी वर्ब है। सब्जेक्ट वर्ब आपको पूरे आर्टिकल में ग्रीन और पिंक कलर में इसी तरीके से मिलेंगे आपके अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करने के लिए। पीरियोडिक मतलब बार बार, अप्रेजल आप जानते हैं जायजा लेना, प्रैग्मेटिक मतलब एकदम प्रैक्टिकल है ना, एम्पेरिकल, और पैक्ट का मतलब होता है समझौता यानी कि अग्रीमेंट।
चलिए अब एक काम करेंगे, इस आर्टिकल की सारी वोकेबलरी पर नज़र डालेंगे ताकि अपने इसको स्मूथली पढ़ते जाएं। उसी के साथ ऐड करना चाहूँगा। अच्छा, कॉम्पिटिटिव एग्जाम एस्पायरेंट्स अपनी ऐप को जरूर डाउनलोड करें, Yet Your English Tutor Play Store पे भी है, आईओएस पे भी है। किसी भी एग्जाम का इंग्लिश का सेक्शन इस ऐप से आपका कवर हो जाएगा। ऐप पे मिलेंगे आपको क्वालिटी कोर्सेज जो मैं खुद डिज़ाइन करता हूँ, जैसे basic to advanced English writing skills, जहाँ पे आप मेरे साथ बिल्कुल बेसिक से लिखना सीख रहे हो किसी भी एग्जाम के डिस्क्रिप्टिव के लिए। इसी के साथ आपको मिलेगा एसएससी का प्रीलिम्स और मेंस कॉम्बो। एसएससी के सभी एग्जाम्स के मेंस और प्रीलिम्स यहाँ से कवर हो जाएंगे। बैंकिंग का कॉम्बो भी अवेलेबल है, आप यहाँ पे कोई भी बैंक एग्जाम हो उसका प्रीलिम्स और मेंस दोनों प्रिपेयर कर सकते हो कोर्स की मदद से। कोई भी क्वेरी हो ऐप से रिलेटेड, ये नंबर है, इस पर व्हाट्सअप करें, आपको रिप्लाई मिल जाएगा और ऐप का लिंक मिलेगा आपको इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में। चलिए, अपनी वोकैब शीट है, नए पुराने सारे वर्ड्स इसी में ऐड होते हैं, रोज़ ये मॉडिफाई होती है। टेलीग्राम ग्रुप में इसको डाउनलोड कर सकते हो आप जाकर के, ग्रुप का लिंक रखा है फर्स्ट कमेंट में। आज अपने पास ढेरों सारे वर्ड्स हैं। ट्रैक्शन बहुत पुराना वर्ड है, कर चुके हैं कई बार, फिर से आया है। फोर्ज है ना, ये तो बहुत बार हो चुका है। एम्पेरिकल, मैनिफेस्ट, सेट और ले असाइड फ्रेजल वर्ब्स हैं। फिर एक वर्ड है इम्पेरेटिव, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है इम्पेरेटिव। लास्ट में एक वर्ड है पैराडाइम। अब अपने पाँच मिनट में सारे वर्ड्स को एंटोनिम, सिनोनिम्स और यूज़ करके देखेंगे ताकि दिमाग में बैठ सकें। सारे पुराने वर्ड्स हैं। ट्रैक्शन का मतलब होता है सपोर्ट, किसी चीज़ के लिए ग्रिप या स्ट्रेंथ। ट्रैक्शन का वैसे लिटरल मीनिंग होता है घर्षण, घर्षण यानी कि फ्रिक्शन। जब टायर ज़मीन पे चलता है तो टायर और ज़मीन के बीच में ट्रैक्शन यानी कि फ्रिक्शन होता है। फ्रिक्शन टायर को तेज़ चलने से रोकता है। अगर आप जो है गाड़ी की रफ्तार को कम करेंगे, एक्सेलेरेटर को बंद करेंगे तो फ्रिक्शन की वजह से गाड़ी रुक जाएगी। लेकिन हमेशा इस चीज़ को याद रखें, उस फ्रिक्शन की वजह से ही टायर मूव भी करता है, नहीं तो टायर फिसलने लगेगा ज़मीन पे। तो गेन ट्रैक्शन नाम का एक फ्रेज बना हुआ है हमारे पास। इसका मतलब होता है जैसे गाड़ी गेन करेगी ट्रैक्शन को, फ्रिक्शन को, और गाड़ी आगे बढ़ेगी, उसको सपोर्ट मिलेगा। वैसे ही अगर किसी आइडिया, किसी इंसान, किसी विचार, आइडियोलॉजी को गेन ट्रैक्शन मिले, मतलब उसको स्ट्रेंथ या अप्रूवल मिल रही है। The idea of population control is still not gaining traction in the rural India. Population control का आइडिया जो है आज भी ट्रैक्शन को गेन नहीं कर रहा है, उसको अप्रूवल नहीं मिल रही है भारत के देहातों में, है ना, रूरल इंडिया में। आगे ना बात समझ में, टायर को ट्रैक्शन मिलेगा तो टायर आगे बढ़ेगा, किसी आइडिया को ट्रैक्शन मिलेगा तो वो आइडिया आगे बढ़ेगा। चलिए नेक्स्ट वर्ड है फोर्ज। देखो इसके दो तीन मीनिंग्स हैं, ठीक है ना। अपने को पहला वाला मीनिंग पकड़ना है, बाकी के दो मीनिंग्स आज नहीं आ रहे हैं। पहला वाला मीनिंग क्या होता है? किसी चीज़ को बहुत सक्सेसफुली, बहुत एफर्ट्स डाल के सक्सेसफुल बनाना। किसी से कोई डील कर रहे हो, निगोशिएशन कर रहे हो, मोल भाव कर रहे हो, तो आप उसको फोर्ज करते हो अगर वो सक्सेसफुल रहता है। जैसे New Delhi has forged alliances with all major western powers. नई दिल्ली ने फोर्ज किया है, बड़ी मुश्किलों से खड़ा किया है अलायंसेस को, रिश्तों को सभी बड़ी पश्चिमी ताकतों के साथ फोर्ज किया है। आगे बात समझ में। अब देखो इसके दो तीन मीनिंग्स और हैं, अभी नहीं डिस्कस करेंगे, फिर आपको करवा दूंगा कभी जब ये आएंगे। अपने को पहला वाला मीनिंग फोर्ज का देखना है।
अब देखो ये जो पहला वाला मीनिंग है ना, इसके सिनोनिम्स हैं hammer out, thrash out, construct और निगोशिएट, मोल भाव करने के, है ना। Hammer out, thrash out. Hammer out को आज आप आर्टिकल में देखने वाले हैं। अगर किसी आदमी ने दूसरे आदमी के साथ में कोई चीज़ हैमर आउट कर दी तो समझ लेना दोनों के बीच में कोई डील हुई है, कोई समझौता हुआ है। हैमर आउट, समझ गए? बढ़े आगे। एम्पेरिकल ये वर्ड आप जानते हो, पिछले 20 क्लासेस में 4-5 बार आ चुका है। प्रैक्टिकल या एक्सपेरिमेंटल चीज़ को बोलते हैं एम्पेरिकल। जो बिल्कुल व्यवहारिक हो, हिंदी भाषा में बता रहा हूँ आपको, व्यवहारिक हो उसको बोलते हैं प्रैक्टिकल या एम्पेरिकल। इसका जो सिनोनिम है प्रैग्मेटिक। प्रैग्मेटिक को you will see in the article today, ठीक है। Empirical studies have shown the effectiveness of Ayurveda in treating several lifestyle diseases. कई व्यवहारिक स्टडीज़ ने दिखाया है इफेक्टिवनेस को, असरदार होने को, और किसके? आयुर्वेद के। और किस चीज़ में भाई? ट्रीट करने में कई लाइफस्टाइल डिसीजेस को, ऐसी बीमारियों को जो हमारे लाइफस्टाइल की वजह से आती है, जैसे कि डायबिटीज़, हाई बीपी, शुगर, है ना, लाइफस्टाइल डिसीजेस। तो प्रैग्मेटिक आज आप आर्टिकल में देखेंगे। एक वर्ड हमारे पास मैनिफेस्ट। मैनिफेस्ट का मतलब होता है अवतरित होना या किसी चीज़ का प्रूफ देना, किसी चीज़ का रिवील होना। मैं आपको यूज़ करके दिखाता हूँ रिवील होने के लिए मैनिफेस्ट को कैसे यूज़ करना है। Her psychological disorders manifest themselves in her rude behaviours. उसकी दिमागी बीमारियां, साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स मैनिफेस्ट करते हैं, रिवील करते हैं अपने आप को ही उसके रूखे बिहेवियर के अंदर। आई बात समझ में? किसी भी चीज़ का रिवील होना, किसी भी चीज़ का सबके सामने आना कहलाता है मैनिफेस्ट करना, ठीक है ना। Her behaviour manifest her psychological psychological disorders, ऐसे भी लिख सकते हो सेंटेंस को। चलिए, ये अजीब सा वर्ड है मैनिफेस्ट, इसके बहुत सारे मीनिंग है, लेकिन जो, जो इसका 90% जगह मीनिंग यूज़ होता है ना, उसका ये वाला मीनिंग यही वाला होता है, है ना। मतलब यही मीनिंग जो है 90% टाइम यूज़ होगा। इसका एक और मीनिंग भी होता है, जैसे भगवान अवतार लेके आते हैं ज़मीन पे तो वो मैनिफेस्ट करते हैं अपने आप को। वो मीनिंग आप बहुत कम देखोगे कि विष्णु जी ने अवतार लिया तो विष्णु जी ने अपने आप को मैनिफेस्ट किया, तो ये एक रेयर मीनिंग है, कभी-कभी वो भी देखोगे। सेट या ले असाइड, ये फ्रेजल वर्ब है, अच्छे से करवा चुका हूँ। असाइड मतलब साइड में, सेट मतलब रख देना, ले मतलब रख देना। भाई कोई चीज़ मैंने आपको दी, आपने उठा के साइड में रख दी, मतलब क्या है, आपने उसको इग्नोर किया या आपने उसको कैंसिल किया, पहला मीनिंग। और दूसरा, आपने साइड में इसलिए रखा कि अभी नहीं बाद में यूज़ लूँगा, आपने उसको फ्यूचर के लिए सेव किया। एक ही फ्रेजल वर्ब है, मतलब दोनों सेम जैसी हैं, दोनों के दोनों मीनिंग चलते हैं। अगर इग्नोर करोगे मेरी किसी एडवाइस को तो आपने उसको सेट असाइड कर दिया। अगर मैंने आपको कुछ खाना दिया, बिस्किट दिए, कुछ पैसे दिए और आपको लगा कि कल काम आएगा, आप तब भी उसको सेट असाइड कर सकते हो, सेव फॉर फ्यूचर कर सकते हो।
The court has set aside the provision of reservation for Marathas for state government jobs. Court ने सेट असाइड यानी कि कैंसिल या इग्नोर कर दिया है उस प्रोविजन को जो है आरक्षण का मराठाओं के लिए स्टेट गवर्नमेंट जॉब्स में। तो ये तो पहला वाला मीनिंग हो गया। और दूसरा, all of us should set aside a portion of our income for future. हम सभी को साइड में रखना चाहिए, सेव करना चाहिए फ्यूचर के लिए अपनी इनकम के एक छोटे से पोर्शन को। तो सेट असाइड आर्टिकल में आएगा सर आज, है ना। लास्ट है, सेकंड लास्ट है इंपेरेटिव। इंपेरेटिव का मतलब होता है जरूरी चीज़, इसेंशियल और अर्जेंट ड्यूटी, कोई ऐसा काम जो बहुत ही जरूरी है। It is an imperative that politician should be articulate in their speech. ये एक इंपेरेटिव है, ये एक ज़रूरी चीज़ है कि लीडर्स होते हैं जो पॉलिटिशियंस जो होते हैं, जो लीड करते हैं टीम्स को, उनको अपने स्पीच में आर्टिकुलेट होना चाहिए, साफ साफ बात करनी उनको आनी चाहिए। आर्टिकुलेट एक अलग वर्ड है, इसका मतलब होता है साफ बात करना, है ना। इंपेरेटिव नाम के वर्ड को आज आप आर्टिकल में देखेंगे, essential duty imperative. Last word है हमारे पास पैराडाइम। इसके दो मीनिंग्स हैं। पहला मीनिंग है किसी चीज़ की मिसाल और दूसरा मीनिंग है कोई सिस्टम। तो सिस्टम वाला मीनिंग पैराडाइम का आज नहीं आया है, फर्स्ट वाला आ रहा है मिसाल, है ना। मिसाल, मिसाल को प्रोटोटाइप, एपिटमी, पैरागोन, एग्जाम्पलर और प्रेसिडेंट भी बोलते हैं। तो सर प्रेसिडेंट जो इसका सिनोनिम है मिसाल का, इसको आज आप आर्टिकल में देखने वाले हैं। India is a paradigm, India is a precedent, India is a prototype या paragon of a stable democracy. India एक मिसाल है एक स्टेबल डेमोक्रेसी की। चलिए, वो कैब अच्छी है, हैवी है, चलो कभी-कभी अच्छा रिवीजन हो जाता है। आ जाओ आर्टिकल पे झटपट। अब क्या करेंगे, आर्टिकल की देंगे आपको समरी, पता लगे किस बारे में लिखा हुआ है। देखो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की कोई झगड़ा नहीं है आपस में, पर बहुत ज़्यादा प्यार भी नहीं था। किन टर्म्स में? इकोनॉमिक टर्म्स में, आर्थिक रिश्तों में हमारे जो जो व्यापार है वो बहुत ज़्यादा हुआ नहीं करता था। दोनों में जो प्यार था वो क्रिकेट को लेकर के बहुत बना हुआ था। बॉर्डर-गावस्कर ट्रॉफी भी आपने सुना होगा। लेकिन अभी क्या हुआ है, मोदी जी ने दो हज़ार बीस के अंदर ऑस्ट्रेलिया के साथ में एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को प्रपोज किया है ना, और 2022 में वो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच में हो भी चुका है। अब ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच में व्यापार बहुत तेज़ी से बढ़ेगा, कुछ ही सालों में दुगना हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया और इंडिया एक दूसरे के लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर भी बन सकते हैं। लार्जेस्ट नहीं तो सेकंड लार्जेस्ट, थर्ड लार्जेस्ट या फोर्थ लार्जेस्ट, है ना। हमारा आर्टिकल यही कह रहा है कि जो भी हुआ it is a welcoming move, हम सभी इसका स्वागत करते हैं। और जो इसमें कुछ फीचर्स रखे गए हैं इस अग्रीमेंट में वो बहुत ही प्रैग्मेटिक है, व्यवहारिक हैं। हम दाद देते हैं दोनों ही कंट्रीज़ के निगोशिएटर्स को इतना बढ़िया एक एग्रीमेंट बनाने के लिए। तो ये एक तो पूरी तरीके से प्रेजिंग टोन में लिखा हुआ आर्टिकल है, किसी को कमेंट कर रहा है, अपलोड कर रहा है ना, प्रशंसा करने वाला प्रशंसनीय टोन में लिखा हुआ आर्टिकल है।
चलिए अब शुरू कर लें। कह रहा था India Australia economic cooperation and trade agreement और ECTA signed last week is a key step in enhancing bilateral economic ties between the two major Indian Ocean littoral states and reflects a growing strategic alignment between New Delhi and Canberra. कह रहा है इंडिया ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो ये एक अग्रीमेंट हुआ है, क्या नाम है इसका भाई? Economic cooperation and trade agreement ECTA। कह रहा है जो अग्रीमेंट हुआ है ना, अच्छा क्या है भाई इसका? कह रहा है ये वो अग्रीमेंट है जो साइन हुआ था पिछले हफ्ते, साइंड लास्ट वीक। कह रहा है ये अग्रीमेंट अपने आप में एक की स्टेप है, एक महत्वपूर्ण कदम है। और किस चीज़ में? इन्हांस करने में, बढ़ाने में, ऊपर लाने में। और किसको? दोनों के बीच के बायलेटरल इकोनॉमिक टाइज को, दोनों के बीच के दो तरफा आर्थिक रिश्तों को। अच्छा किन किन के बीच भाई? बिटवीन लगा के बता रहा है, दो major Indian Ocean littoral states के, दो ऐसे राज्यों के, एक ऐसे देशों के जो इंडियन ओशन में लिटोरल हैं। लिटोरल का मतलब है कोस्टल स्टेट्स, है ना। लिटोरल मतलब जो समुद्र के किनारे बसा हो, लिटोरल। तो समंदर के किनारे बसी हुई इंडियन ओशन की दो लिटोरल स्टेट्स के बीच में। कह रहा है इस तरह का ये अग्रीमेंट है, पिछले हफ्ते हुआ था, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कदम है दोनों के बीच के रिश्तों को लिटोरल स्टेट्स के इन्हांस करने में। और कह रहा है साथ ही साथ एंड यही अग्रीमेंट रिफ्लेक्ट भी करता है, दिखाता भी है बढ़ती हुई, ग्रो करती हुई स्ट्रेटेजिक अलाइनमेंट को नई दिल्ली और कैनबरा के बीच में, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। स्ट्रेटेजिक अलाइनमेंट क्या होती है? स्ट्रेटेजी के हिसाब से दोनों कंट्री अलाइन हो रही हैं, एक ही लाइन में आ रही हैं, एक ही साथ अपने आप को पोजीशन कर रही हैं। दोनों डेमोक्रेसीज हैं, दोनों वेस्टर्न ब्लॉक्स के साथ में है, है ना। तो स्ट्रेटेजिकली अलाइनमेंट को भी रिफ्लेक्ट करता है ये अग्रीमेंट। ये वर्ड्स थोड़े से सुनने में अजीब लगते हैं, लेकिन अलाइनमेंट कुछ भी नहीं है। आप मेरी बात में हाँ मिला दो तो हम दोनों अलाइन हो गए, है ना, अलाइनमेंट। चलो ECTA सब्जेक्ट है ग्रीन कलर में, पहली वर्ब है इज, दूसरी वर्ब है रिफ्लेक्ट्स। ECTA is and ECTA reflects. Signed यहाँ पे एडजेक्टिव है, ECTA जो साइन किया गया था, आगे बात समझ में, पास्ट पार्टिसिपल एडजेक्टिव। लिटोरल मैंने आपको बता दिया, कोस्टल, मरीन, मरीटाइम, समंदर के किनारे बसी हुई चीज़ें कहलाती हैं लिटोरल। अलाइनमेंट आप जानते हो, साथ में आना, एक साथ पोजिशनिंग करना। चलो आगे बढ़ते हैं। फुल ऑन अंडरस्टैंडिंग, अंडरस्टैंडिंग लिया करो हर सेंटेंस की, आपको पता हो हर वर्ड क्या काम कर रहा है। कह रहा while India's strongest ties with Australia had hitherto largely centered around their common colonial legacy of cricket, best exemplified in the Border-Gavaskar Trophy. A more contemporary shared vision has emerged around the need, mutual need, to strengthen their strategic and trade engagement. अब बता रहा है ठीक है ये अग्रीमेंट तो हो गया, इससे पहले क्या था, इस अग्रीमेंट से पहले दोनों के रिश्ते कैसे थे?
कह रहे जहाँ इंडिया के सबसे अच्छे जो टाइज हैं, स्ट्रॉन्गेस्ट टाइज हैं, और किसके साथ भाई? ऑस्ट्रेलिया के साथ। कह रहा है अभी तक वो सेंटर्ड अराउंड थे, अभी तक वो पूरे तरीके से केंद्रित थे, फोकस थे, सेंटर्ड अराउंड थे, और कैसे? लार्जली मोटे तौर पे, और हिथर्टो मतलब अभी तक। तो कह रहे हैं जहां इंडिया के सबसे मजबूत रिश्ते जिस एस्पेक्ट में थे ऑस्ट्रेलिया के साथ, वो सेंटर्ड अराउंड थे दोनों ही देशों की कॉमन कॉलोनियल लेगेसी के ऊपर, कॉमन उपनिवेशवादी विरासत के ऊपर। और ये विरासत क्या है भाई? दोनों को कौन सी विरासत मिली है उपनिवेशवाद में? विरासत मिली है क्रिकेट की। तो यही रिश्ता था हमारा सबसे अच्छा ऑस्ट्रेलिया के साथ। और कह रहे ये वो मतलब ये वो तरह की पार्टनरशिप है, टाइज है, जो सबसे अच्छी तरीके से मिसाल दिए जा सकते हैं, एग्जाम्पलीफाइड होते हैं, जिनका उदाहरण पेश किया जा सकता है बॉर्डर-गावस्कर ट्रॉफी में। कह रहा है जहां अभी तक ऐसा है। अब हुआ क्या? कह रहा अब जो एक मॉडर्न, एक कंटेम्प्रेरी, एक नया जो शेयर्ड विजन आया है ना, शेयर्ड मतलब दोनों का साझा, एक साझा जो दृष्टिकोण आया है, पर्सपेक्टिव आया है, कह रहा है ये इमर्ज हुआ है, और किसके अराउंड? एक बराबरी की नीड के अराउंड, चारों तरफ, एक ज़रूरत के चारों तरफ, जो है मजबूत बनाने की, और किसको? उनकी उस इंगेजमेंट को जो स्ट्रेटेजिक है और ट्रेड है। मैंने वर्ड फॉर वर्ड इस सेंटेंस को आपको बता दिया। अब एक फ्लो में बताऊंगा, फिर सेंटेंस की स्ट्रक्चर देखेंगे, ठीक है। जहां इंडिया के सबसे मजबूत रिश्ते ऑस्ट्रेलिया के साथ अभी तक लार्जली मोटे तौर पे हिथर्टो अभी तक केंद्रित थे दोनों के बीच की उपनिवेशवादी विरासत पे, साझा विरासत पे जो थी क्रिकेट की, जिसका सबसे अच्छा उदाहरण मिलेगा, एग्जाम्पल मिलेगा आपको, मिसाल मिलेगी बॉर्डर-गावस्कर ट्रॉफी के अंदर। अभी तक ऐसा था, लेकिन अब एक नई जो शेयर्ड विजन इमर्ज होके आई है, साझा दृष्टिकोण इमर्ज होके आया है, उभरा है, और किस नीड के चारों तरफ ये आया है, उस बराबरी की नीड की तरफ जो है मजबूत बनाने की दोनों कंट्रीज के आपस की इंगेजमेंट को, बातचीत को, जो ट्रेड और स्ट्रेटेजी को लेकर के होगी। स्ट्रॉन्ग टाइज की वो है had centred around, past perfect tense, ठीक है। हिथर्टो मतलब अभी तक, as yet, so far, until now, इन्हीं के लिए इन सभी वर्ड्स के लिए एक एडवांस वर्ड है हिथर्टो, है ना, एक एडवर्ब है। कॉलोनियल मतलब रिलेटेड टू अंग्रेज, है ना, ब्रिटिश राज। एग्जाम्पलीफाइड मतलब जिसकी मिसाल पेश हो। शेयर्ड विजन की वर्ब है has emerged, present perfect tense में। इमर्ज का मतलब होता है उभर करके आना, कंटेम्प्रेरी का मतलब होता है नया, मॉडर्न, है ना, आज के ज़माने का कंटेम्प्रेरी। इंगेजमेंट होती है दोनों की आपस में बातचीत। चलो आगे बढ़ने से पहले फटाफट से ग्रामर रूल आपको दिखा देते हैं। मुझे एक्सपेक्ट है कि ज़्यादातर लोगों को आता होगा, तो अभी टेस्ट करेंगे अपने कितनों को आता है। देखो सबसे पहली चीज़ क्या है, ये बॉर्डर-गावस्कर ट्रॉफी है, एक टूर्नामेंट है। कोई भी टूर्नामेंट हो, चाहे ओलंपिक्स हो, चाहे ट्रॉफी हो, चाहे फ्रेंच ओपन हो, चाहे, समझ गए ना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, भावना समझो। कोई भी क्लासिक, कोई भी जो है स्पोर्टिंग टूर्नामेंट हो, ट्रॉफी हो, देवधर ट्रॉफी हो, संतोष ट्रॉफी हो, उसको आपको प्रॉपर नाउन की तरह ट्रीट करना है। उसके नाम के सारे अक्षरों को बड़ा कर दो, फर्स्ट वाले लेटर्स को, और उसके आगे द लगाओ। तो एक तो आपकी चीज़ होगी रिपीट फटाफट से, सारे स्पोर्टिंग टूर्नामेंट्स अपने आगे द को लेंगे।
दूसरी चीज़, अब देखो स्पोर्टिंग टूर्नामेंट्स तो द लेते ही हैं, मेरे को ये बताओ इन सभी चीज़ों के आगे क्या द लगाया जा सकता है? स्पोर्टिंग टूर्नामेंट्स के आगे तो द लगेगा, ये तो मैंने बता दिया आपको, ये तो आपको पता लग गया। अब मुझे बताओ पहाड़ों के नाम के आगे, पर्वत श्रृंखलाओं के नाम के आगे, नदियों, समंदरों और झीलों के नाम के आगे, एयरपोर्ट और बस और स्टैंड्स के नाम के आगे, किन के नाम के आगे द आएगा और किन के आगे नहीं आएगा? सब लोग पाँच मिनट लो शांति से, शर्म की कोई बात नहीं है। अब मैं समझाऊंगा, जिंदगी भर याद रहेगा, ठीक है। माउंटेन्स, माउंटेन्स के आगे द कभी नहीं आता, ठीक है। मान लीजिए आपने कोई माउंटेन की चोटी की बात कर ली, आपने माउंट एवरेस्ट की बात कर ली, Mount Everest is a mountain. Individual mountains के आगे कभी भी नाम के आगे द को नहीं लगाना, लेकिन पर्वत श्रृंखलाओं के नाम के आगे द आएगा, माउंटेन रेंजेस के आगे द आएगा। एंडीज है, आल्प्स है, है ना, हिमालय है, हिमालय पर्वत श्रृंखला है, उसकी सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट, तो माउंट एवरेस्ट के आगे नहीं आएगा, लेकिन हिमालय के आगे आएगा, विंध्याचल, हिंदू कुश के आगे आएगा, समझ गए ना। माउंटेन रेंज के आगे आएगा, माउंटेन के आगे नहीं आएगा। चलो अब अगली चीज़, ये जो लाल कर रहा हूँ उनके आगे नहीं आएगा ना, यहाँ लिख देता हूँ नेवर, नेवर लिख देता हूँ ताकि कंफ्यूज ना हो कोई। चलो अगली चीज़, आ, हमेशा रिवर, सीज और ओशंस के नाम के आगे द लगाना है। कोई भी समंदर हो उसके आगे नाम के आगे आपको द लगाना है, लेकिन लेक्स के नाम के आगे द नहीं लगाना, यानी झीलों के नाम के आगे द नहीं लगाना। जैसे लेक विक्टोरिया है, इंडिया में डल लेक है, उदयपुर में पिछोला लेक है, रशिया में बेकाल लेक है, है ना, पैंगसो लेक है। ये सारी लेक्स जो हैं दुनिया में कितनी भी झीलें हैं उनके नाम के आगे you never, अच्छा इसके तो आएगा ना यार, इसके तो आएगा, सीज के नाम के आगे आएगा, लेकिन लेक्स के नाम के आगे कभी भी नहीं आएगा, रिवर्स और सीज के आएगा। लास्ट में एयरपोर्ट्स, बस स्टैंड्स, इनके नाम के आगे कभी भी द नहीं आता। अभी सर्च कर लो गूगल में, Indira Gandhi international airport the नहीं लगा होगा, Hamid Karzai international airport the नहीं लगा होगा, एयरपोर्ट बस स्टैंड्स के नाम के आगे द नहीं आता। स्क्रीनशॉट ले लो इसका, याद रह जाए तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो बार बार रिपीट करवाऊंगा जब तक आपके दिमाग में ना बैठ जाए। चलो आगे बढ़ते हैं। कुछ लोग कहते हैं ना सर समझ नहीं आता, आप रेगुलर आके तो देखो क्लास में, आपको दो या तीन दिन आना होता है, फिर कैसे समझ में आएगा, है ना। कह रहा this was manifested in June 2020 virtual summit when PM Modi and Scott Morrison decided to elevate the relationship to the level of a comprehensive strategic partnership. कह रहा है ये जो न्यू विजन आया है, पहले क्रिकेट बाद में नया विजन, कह रहा है ये मैनिफेस्ट हुआ था, ये रिवील हुआ था, ये विजन जो है सबके सामने आया था जो जून 2020 की वर्चुअल समिट में, जूम कॉल में। वर्चुअल समिट मतलब इंटरनेट कॉल है ना। कह रहे जब हमारे पीएम मोदी और वहाँ के पीएम स्कॉट मॉरिसन ने डिसाइड किया कि वो एलिवेट करेंगे, इन्हांस करेंगे, एक दर्जा ऊपर लाएंगे रिश्ते को, रिलेशनशिप को, और कहाँ पे जो लेवल होगा एक कॉम्प्रिहेंसिव स्टेट स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का। जब भी ऐसी पार्टनरशिप आप किसी के साथ में करते हो तो उसके परमानेंट अलाई बन जाते हो। तो दोनों ने यही सोचा था कि हम भी एक दूसरे के परमानेंट दोस्त बनेंगे।
आगे बात समझ में। दिस की वर्ब है वॉज मैनिफेस्टेड, पैसिव वॉइस में मैनिफेस्ट मतलब रिवील होना, किसी चीज़ का डिमॉन्स्ट्रेट होना। मोदी और स्कॉट मॉरिसन की वर्ब है डिसाइडेड। एलिवेट का मतलब है ऊपर आना किसी चीज़ का। बढ़े आगे, चलो। कह रहा defence and strategic ties have gained significant traction and the latest ECTA has been hammered out in just six months since negotiations started in end September. कह रहे डिफेंस और स्ट्रेटेजिक टाइज जो हैं, रक्षा और रणनीति से रिलेटेड जो रिश्ते हैं, उन्होंने बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट गेन किया है ट्रैक्शन को। अब गेन ट्रैक्शन क्या होता है आप जान गए ना, टायर जो है ट्रैक्शन गेन करता है तो आगे बढ़ता है, कोई भी चीज़ गेन ट्रैक्शन करेगी तो उसको सपोर्ट मिलेगा। तो डिफेंस और स्ट्रेटेजिक टाइज भी मजबूत हुए, गेन किए वो ट्रैक्शन को सिग्निफिकेंटली। और जो ये नया नया एग्रीमेंट आया है इकोनॉमिक कॉम्प्रेहेंसिव ट्रेड एग्रीमेंट, कह रहा है ये हैमर आउट किया गया था। अब हैमर आउट क्या है? किसी चीज़ को फोर्ज करना, बहुत मुश्किलों से लेकर के आना। तो ये लाया गया है बड़े जतनों के बाद, महज छः ही महीनों में, जब से बातचीत फिर से शुरू हुई सितंबर के अंत में। तो इस तरीके से पार्टनरशिप बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही है। टाइज की वर्ब है have gained, gain traction you know already. Latest ECTA की वर्ब है has been hammered out. Hammered out आप जानते हैं, थ्रेश आउट करना, फोर्स करना, जतनों से किसी चीज़ को लेकर के आना। निगोशिएशन की वर्ब है स्टार्टेड, निगोशिएशन का मतलब होता है बातचीत। कह रहा है envisaged as an early harvest agreement, the ECTA covers the gamut of economic and commercial commercial relations including trade in goods and services, rules of origin, technical barriers to trade, dispute settlement and custom procedures. अब बता रहा है इस ECTA में क्या-क्या आता है। कह रहा है जो एनविसेज किया गया था, ये पूरा पास्ट पार्टिसिपल फ्रेज है, कॉमा लगा हुआ है शुरू से लास्ट तक देख रहे हो आप। ये ECTA के बारे में कुछ बताने वाला है, वर्ब की थर्ड फॉर्म से शुरू हो रहा है, ठीक है। कह रहा है जो ECTA है ना, और कैसा, जो एनविसेज किया गया था, एनविसेज का मतलब है इमेजिन करना, विजुलाइज करना, किसी को किसी अलग तरीके से सोचना। कह रहा है ECTA जो विजुलाइज किया गया था, जिसकी परिकल्पना की गई थी, जिसको सोचा गया था एक अर्ली हार्वेस्ट एग्रीमेंट के तौर पे। अब ये एग्रीमेंट क्या होता है बाद में बताऊंगा, ठीक है। कह रहा है ये जो ECTA है ना, इस प्रकार का जिसके बारे में सोचा गया था, ये ECTA cover करता है एक गैमेट को, एक रेंज को, एक स्पेक्ट्रम को। गैमेट मतलब एक पूरा स्कोप, रेंज। अब गैमेट किस किस का भाई साहब, इन सभी आइटम्स का। पहले आइटम है इकोनॉमिक और व्यापारिक रिश्ते, जिसमें शामिल है व्यापार, गुड्स और सर्विसेज में। दूसरा रूल्स ऑफ ओरिजिन, ये थोड़ा आपको अंदर जाना पड़ेगा, इकोनॉमिक टर्म्स हैं, है ना। तीसरा टेक्निकल बैरियर्स जो हैं ट्रेड को लेकर के, जो तकनीकी रुकावटें हैं। चौथा डिस्प्यूट सेटलमेंट, अगर कोई झगड़ा हो जाए कहाँ पे सेटल होगा। और पांचवा कस्टम को लेकर के क्या प्रोसीजर्स होंगे। ये ECTA इन सारी तामझाम को कवर करता है। तो ये गैमेट बन गया, रेंज बन गया। समझ में आ गया। ECTA की वर्ब है कवर्स, एनविसेज्ड मतलब इमेजिन या विजुलाइज, वर्ब की थर्ड फॉर्म है, पार्टिसिपल फ्रेज बनाया हुआ है। चलो कह रहा है targeting a goal of doubling bilateral ties to trade to about 50 billion in 5 years from 27.5 billion locked in 2021. The partners have set about dismantling a lowering tariff barriers. अब देखो इसमें हुआ क्या, ये सारे तो इसमें थे ही कंपोनेंट्स इसके। कह रहा है टारगेटिंग, अब देखो ये जो था ना, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म से शुरू हुआ था, पास्ट पार्टिसिपल फ्रेज, ये शुरू हो रहा है और यहाँ खत्म हो रहा है कॉमा पे, और मॉडिफाई कर रहा है इस ECTA को। ये शुरू हो रहा है वर्ब की आईएनजी फॉर्म से, आ रही बात समझ में, यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये एक साइमल्टेनियस एक्शन को बता रहा है। कह रहा है टारगेट करते हुए, और किसको, एक गोल को दुगना करने का, दो तरफा ट्रेड को, व्यापार को, और कहाँ तक, 50 बिलियन डॉलर तक, और कब, अगले 5 सालों में, और कहाँ से, अभी के फ्रॉम साढ़े सत्ताईस बिलियन को जो लॉक किया गया था, जिसका आंकड़ा आया था 2021 में। कह रहा है ऐसा एक टारगेट लगाते हुए क्या हुआ भाई, कह रहा है जो पार्टनर्स हैं इंडिया ऑस्ट्रेलिया हैं, ये सेट अबाउट कर गए हैं, इन्होंने शुरुआत कर दिया है, बिगिन कर दिया है, कमेंस कर दिया है दो चीज़ों को। पहली चीज़, या तो डिसमेंटल कर देना ट्रेड, ट्रेड टैरिफ बैरियर्स को, या फिर उनको ख़त्म कर देना, लोअर कर देना, धीमा कर देना। आई बात समझ में, टैरिफ बैरियर्स मतलब बैरियर मतलब रुकावटें, टैरिफ मतलब टैक्स। तो टैक्स से जुड़ी हुई रुकावटों को या तो ख़त्म कर देंगे या बिल्कुल ही टैक्स को ख़त्म कर देंगे या लोअर कर देंगे। ऐसा इन्होंने सेट अबाउट किया है। जितना कम टैक्स लगेगा उतना माल यहाँ हमारा बिकेगा, उधर बिकेगा, उनका हमारे यहाँ बिकेगा, तो ट्रेड बढ़ेगा ना। सत-, साढ़े सत्ताईस से पचास ये करना चाहते हैं। पार्टनर्स की verb have set about, targeting present participle, simultaneous action है। अ, चलो ट्रेड बैरियर मैंने आपको बता दिया, टैरिफ बैरियर्स क्या होते हैं। सेट अबाउट का मतलब होता है किसी चीज़ की शुरुआत करना, बिगिन करना, कमेंस करना। एक फ्रेजल वर्ब है सेट अबाउट, इसको एम्बार्क ऑन भी बोलते हैं। बहुत बार आपने देखी होगी ये फ्रेजल वर्ब है ना, set about is equal to embark on. कह रहा while Australia has agreed to eliminate tariffs on more than 96% of Indian exports, including several labor intensive industries, India will allow the duty-free entry of 85% of Australian goods exports by value from day one, and within the next 10 years cut tariffs to zero on another 5% of Australian merchandise. कह रहे जहां ऑस्ट्रेलिया अग्री हो गया है, मान गया है ऑस्ट्रेलिया, और किस लिए भाई, एलिमिनेट करने के लिए, ख़त्म कर देने के लिए टैरिफ्स को, टैक्स को 96% से ज़्यादा इंडियन एक्सपोर्ट्स की आइटम पे। ऑस्ट्रेलिया ने बोला कि 96% आइटम पे कोई टैक्स नहीं है, लाओ ऑस्ट्रेलिया में बेचो, जहाँ पे ऑस्ट्रेलिया मान गया इस काम को करने के लिए। कह रहे जिसमें शामिल हैं बहुत सारे लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्रीज, ऐसी इंडस्ट्रीज से बनी हुई आइटम्स जो लेबर इंटेंसिव होती है, जहाँ पे भारत का बहुत बड़ा तबका एम्प्लॉयड है। कह रहे जहाँ इंडिया को इतना फायदा होने वाला है, सारा 96% जो है बिना टैक्स के इंडिया बेच पाएगा। कह रहा इंडिया वहीं पे अलाउ करेगा tax free duty free entry को 85% ऑस्ट्रेलियन गुड्स एक्सपोर्ट्स के वैल्यू के रू-, रूप में, और कब से, डे वन से, पहले ही दिन से।
और विद इन नेक्स्ट टेन ईयर्स अगले साल में इंडिया कट करेगा टैक्सेस को, यानी टैरिफ्स को, ड्यूटीज़ को जीरो तक, बचे हुए पाँच परसेंट पे, अनदर फाइव परसेंट पे ऑस्ट्रेलियन मर्चेंडाइज के। तो इंडिया भी पचासी करके बैठा है, नब्बे कर देगा दस साल के बाद। ऑस्ट्रेलिया ने तो आज ही छियानवे जो है टैक्स फ्री करके इंडिया को दे दिया है, अब आओ और बेचो। चलो, ऑस्ट्रेलिया की वर्ब है हैज़ अग्रीड, इंडिया की वर्ब है विल अलाउ, इंडिया की दूसरी वर्ब है कट। चलो एक कॉन्सेप्ट करवा दें आपको फटाफट, चलो करवा ही देते हैं, अच्छा कॉन्सेप्ट है। पहले अपने आप से पूछो, अग्री के बाद में ऑन लगाएं, विद लगाएं या टू एलिमिनेट, जैसे एक इन्फिनेटिव लगाए वो लगाएं। Agree, agree on, agree with और अग्री टू, इन तीनों में क्या फ़र्क होता है? चलो पहले खुद से पूछ लोगे तो ज़िंदगी भर याद रहेगा अब ये कॉन्सेप्ट, ठीक है। अग्री के साथ में तीनों ही आ सकते हैं, फ़र्क क्या है? अग्री विद होंगे किसी इंसान के साथ, मैं आपसे सहमत हूँ, I agree with you, या आपसे सहमत नहीं हूँ तो I disagree with you. Agree to do होंगे किसी काम को करने को, और अग्री ऑन होंगे, अग्री ऑन होंगे किसी मुद्दे पे, पॉइंट पे या प्लान पे। सिंपल सी बात, आई बात समझ में? इंसान से अग्री विद, किसी काम को करने के लिए अग्री टू डू, और अग्री ऑन किसी बात पे, किसी पॉइंट पे, किसी प्लान पे। अब यूज़ करके देखते हैं। The opposition agrees with to या on the government on the bill. Opposition agree करती है सरकार के साथ इस बिल पे। अरे भाई किसी के साथ अग्री कर रही है ना, गवर्नमेंट के साथ कर रही है ना, साथ कर रही है तो झंझट ही नहीं है, यहाँ तो विद लगा दो, ठीक है। Opposition agrees with the government. अब ये मत बोलना सर गवर्नमेंट तो इंसान नहीं है, अरे इंसान ही तो गवर्नमेंट को चलाते हैं, है ना। गवर्नमेंट कंपनीज इसलिए इंसान की तरह ट्रीट की जाती हैं, कोई बिजनेस हो, कंपनी हो, गवर्नमेंट हो, इंसान ही होते हैं। नेक्स्ट पे आ जाओ। The opposition agrees with to या ऑन, अब ये ऑन लगा दिया, छोड़ो निकाल देता हूँ। The bill with the government, Opposition जो है, विपक्ष जो है, अग्री करता है इस बिल के ऊपर सरकार के साथ। ध्यान देना, किसी मुद्दे पे अग्री कर रहा है, पॉइंट पे, बिल पे, प्लान पे, तो कोई झंझट नहीं है, सब निकाल दो, ऑन को लगा दो। Agrees on the bill with the government. तीसरा देख लो, the opposition agrees to with या on support the government on the bill. Opposition तैयार है सपोर्ट करने के लिए सरकार को इस बिल पे, किसी काम को करने के लिए तैयार है सर, तो कोई बात नहीं, यहाँ लगा दो टू, बेस फॉर्म लगा के टू के बाद में इसको इन्फिनेटिव बना दो, agrees to support the government on the bill. अब याद रहेगा हमेशा, सिंपल सा फॉर्मूला है बस, इसीलिए यहाँ भी अग्रीड टू एलिमिनेट, ऑस्ट्रेलिया कह रहा है मैं एलिमिनेट कर दूंगा। आ जाओ नेक्स्ट पैराग्राफ। कह रहा है that the negotiator negotiators adopted a pragmatic tack is evident in the way contentious issues such as the dairy sector, a politically significant export industry in India, were set aside for separate resolution at later talks. अब देखो कुछ कमियां भी थी इंडिया ऑस्ट्रेलिया की, आपस में कई चीज़ों पे मतभेद भी थे, है ना, डिसएग्रीमेंट भी थे, उनका क्या हुआ? कह रहा दैट ये बात की कि जो निगोशिएटर्स थे, बातचीत करने वाले थे दोनों कंट्रीज़ के, उन्होंने अडॉप्ट किया एक बहुत ही प्रैग्मेटिक, एक बहुत ही व्यवहारिक टैक को, यानी कि रास्ते को। और कह रहा है ये बात जो है ना कि इन्होंने किया, कह रहा है ये बात दैट इज एविडेंट, ये बड़ी ही साफ है। और कहाँ पे? उस तरीके में, उस वे में, मैनर में, जिसमें लड़ाई झगड़े वाले इश्यूज, कंटेंशियस इश्यूज, जैसे कि सच एज डेयरी सेक्टर जो है, और ये क्या है भाई, ये एक राजनीतिक तौर पे बड़ा ही इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट एक्सपोर्ट इंडस्ट्री भी है ऑस्ट्रेलिया की। कह रहे जैसे इस झगड़े के मुद्दे पे डेयरी सेक्टर को सेट असाइड कर दिया गया, इग्नोर कर दिया गया एक सेपरेट रेजोल्यूशन के लिए बाद की टॉक्स में, लेटर टॉक्स में। तो बहुत ही व्यवहारिक तरीके से दोनों कंट्रीज ने ये एग्रीमेंट किया है। जहां पे झगड़ा था उस मुद्दे को ही अलग रख दिया कि इस मुद्दे पे फिर कभी बात की जाएगी, आज इस पे बात करेंगे ही नहीं। दैट की वर्ब है इज, निगोशिएटर्स की वर्ब है अडॉप्टेड। टैग का मतलब होता है रास्ता, वे, पाथ, किसी काम को करने का तरीका। इश्यूज की वर्ब है वर सेट असाइड। कंटेंशियस का मतलब होता है झगड़े भरा, जिसमें कंटेंशन हो, क्वालसम हो, जिस मुद्दे पे लड़ाई होती हो, कंटेंशियस है ना। इसी से ईडियम बनी है बॉर्न ऑफ कंटेंशन, झगड़े की जड़ है ना, बॉर्न ऑफ कंटेंशन। चलो आ, एक सवाल आपसे पूछ लेता हूँ, मुझे लगता है सबको आता होगा, बताना कमेंट्स में कितने लोग कर सकते हैं। ये पैसिव वॉइस है, issues were set aside, issues को सेट असाइड किया गया, लेकिन फिर भी वर के बाद में सेट की फर्स्ट फॉर्म लगी हुई है, ऐसा क्यों हुआ? Were setted aside, were setted aside, ऐसा क्यों नहीं लिखा हुआ? सब लोग कोशिश करें कमेंट सेक्शन में आंसर सही डालोगे तो मैं हार्ट भी दे देता हूँ, आपको पता लग जाएगा, ठीक है। चलो कह रहा a key area that has been included is the movement of natural persons which is inextricably linked to fostering closer people to people links and is an imperative in efforts to promote bilateral trade in services. कह रहे की एरिया जो है जिसको इंक्लूड किया गया है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया है जिसको शामिल किया गया है, वो एरिया क्या है भाई? वो है मूवमेंट नेचुरल पर्सन्स की। अब ये नेचुरल पर्सन होते क्या है मैं आपको भी समझा दूंगा। ये की एरिया जो है जिसको इंक्लूड किया गया है ये है नेचुरल पर्सन्स का आना जाना एक देश से दूसरे देश में। कह रहे ये कौन सी चीज़ है भाई? कह रहे जो कि सीधे सीधे तरीके से लिंक्ड है, इनएक्सट्रिकेबली, इनसेपरेबली, ये वर्ड को भी तोड़ेंगे, जो बिना सेपरेट किए हुए लिंक्ड है, जो बिल्कुल क्लोजली लिंक्ड है, जुड़ी हुई है फोस्टर करने के, फलने फूलने के, और किसकी? Closer people to people links की, और ज़्यादा करीबी लोगों के रिश्तों की। और कह रहे जो एक इम्पेरेटिव भी है, एक ज़रूरी चीज़ भी है इन एफर्ट्स में, इन कोशिशों में कि प्रमोट किया जाए दो तरफा रिश्ते को सर्विसेज के माध्यम से, इन सर्विसेज। अब ये नेचुरल पर्सन क्या होते हैं पहले ये समझ लो, फिर सेंटेंस समझ में आएगा। मान लीजिए आपको घर में किसी को बीमारी है और उस बीमारी का इलाज है ऑस्ट्रेलिया के अंदर हो सकता है, ठीक है। आप अपने पेशेंट को ऑस्ट्रेलिया में लेकर के गए, पेशेंट को ऑस्ट्रेलिया में लेकर के गए, लेकिन ऑस्ट्रेलिया ने वीज़ा देने से मना कर दिया। अब आपका पेशेंट जो ऑस्ट्रेलिया में जाएगा तभी ये काम हो पाएगा, उसका इलाज हो पाएगा। तो कहने का मतलब है आपका पेशेंट ऑस्ट्रेलिया के लिए एक नेचुरल पर्सन है, ऑस्ट्रेलिया को इसको वीज़ा देना ही चाहिए, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में जाकर के वहाँ इलाज करवा के वहाँ पैसे दे के आएगा। समझ रहे हो मेरी बात को? तो ऑस्ट्रेलिया का तो खुद का नुकसान है अगर आपके बीमार मरीज को ऑस्ट्रेलिया वीज़ा नहीं देता है तो। तो नेचुरल पर्सन वो पर्सन होते हैं जो सर्विस देने या लेने के लिए एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जाते हैं। एक, एक और एग्जांपल देते हैं, ऑस्ट्रेलिया से आपने एक सर्जन को इंडिया में बुला लिया अपने किसी पेशेंट का इलाज करवाने के लिए, तो इंडिया का भला यही है कि उस सर्जन को चुपचाप वीज़ा दे दे, क्योंकि इंडिया में वो सर्जन आएगा, कुछ सेवाएँ देगा, है ना। तो नेचुरल पर्सन का अब मूवमेंट दोनों कंट्रीज़ में बड़े आराम से होगा इस मतलब ट्रेड पैक्ट के माध्यम से। की एरिया की वर्ब है इज, बाकी आपने देख लिया। विच की वर्ब है इज लिंक्ड टू। चलो इनएक्सट्रिकेबली ये वर्ड कैसे बना है? देखिए वर्ड बना है एक्सट्रिकेट से। एक्सट्रिकेट का मतलब होता है सेपरेट करना, जैसे गेहूं में से घुन को सेपरेट करना, है ना, एक्सट्रिकेट करना। एक्सट्रिकेबल मतलब सेपरेबल, जिसको अलग किया जा सके। इनएक्सट्रिकेबल मतलब इनसेपरेबल, जिसको अलग ना किया जा सके। इनएक्सट्रिकेबली ये बन गई एडवर्ब, अलग ना किए जाने वाले तौर पे लिंक्ड है, है ना, एकदम चिपकी हुई है ये चीज़। चलो लिंक्ड टू के बाद में वर्ब की आईएनजी फॉर्म आई है, आप ऑलरेडी जानते हो, कॉन्सेप्ट कर चुके हो। ये सारे वो फ्रेजेज हैं जिनके बाद में वर्ब की आईएनजी फॉर्म या नाउन आता है। इसमें लिंक्ड टू भी आपको मिल जाएगा, लिंक्ड टू प्लस में वर्ब की आईएनजी फॉर्म। इंपेरेटिव आप जानते हो, जरूरी चीज। कह रहा the agreement aims to support access for a range of Australian and Indian skilled service providers, investors and business visitors, and also crucially seeks to address an area linked to another major Australian export, education. कह रहा है अब एग्रीमेंट जो है ये एम करता है कि ये सपोर्ट करेगा पहुंच को, एक्सेस को, उपलब्धता को कई सारी ऑस्ट्रेलियन और इंडियन स्किल्ड सर्विस प्रोवाइडर्स के लिए, निवेशकों के लिए, इन्वेस्टर्स के लिए और बिजनेस विजिटर्स के लिए। और साथ ही साथ ये एग्रीमेंट सीख भी करता है कि ये कोशिश करेगा एड्रेस करने की, संबोधित करने की, रेजोल्यूशन लाने की एक ऐसे एरिया में जो जुड़ा हुआ है, लिंक्ड हुआ है एक दूसरे मेजर ऑस्ट्रेलियन एक्सपोर्ट से, ऑस्ट्रेलिया के एक बड़े आयात के एरिया से। और वो कौन सा एक्सपोर्ट है भाई? एजुकेशन। तो ये एजुकेशन वाला काम भी ऑस्ट्रेलिया में अब ईजिली हो जाएगा, बच्चे यहाँ से जाने लगेंगे। ऑस्ट्रेलिया को तो डॉलर मिलते हैं ना, एजुकेशन करवाता है वो इंडिया से बच्चों को ला करके। चलो अग्रीमेंट की दो ऑप्शन है, एम्स और सीक्स, है ना। कह रहा Canberra has now agreed on a reciprocal basis to ease visa restrictions, enabling students at varied Levels of higher education to stay on for periods ranging from 18 months to 4 years to pursue work opportunities on a temporary basis. कह रहा है कैनबरा ऑस्ट्रेलिया अब तैयार हो गया है एक रेसिप्रोकल बेसिस पे। रेसिप्रोकल मतलब एक हाथ दे एक हाथ ले, म्यूचुअल यानी कि गिव एंड टेक। तो एक हाथ दे एक हाथ ले वाले तौर पे, रेसिप्रोकल तौर पे ऑस्ट्रेलिया रेडी है, तैयार है किस काम को करने के लिए, नरम बनाने के लिए, ईज करने के लिए वीज़ा की रिस्ट्रिक्शंस को। और कैसे करेगा ये काम? इनेबल करते हुए, एम्पावर करते हुए बच्चों को, स्टूडेंट्स को अलग अलग लेवल के हायर एजुकेशन वाले कि वो स्टे ऑन करें, वो पढ़े रहें। स्टे ऑन करने का मतलब होता है किसी देश में पड़े रहना, है ना, आराम से रहना। कह रहा है वो पड़े रहें, आराम से रहें पीरियड्स के लिए, ऐसे पीरियड के लिए जो रेंज करता है अठारह मंथ से लेकर के चार साल। तो अठारह मंथ से चार साल तक बड़े आराम से ऑस्ट्रेलिया में रह सकेंगे और क्या कर सकें, परस्यू कर सकें वर्क अपॉर्चुनिटीज़ को टेम्प्रेरी बेसिस पे, वहाँ पे छोटा मोटा काम भी कर सकें। आगे बात समझ में। कैनबरा की वर्ब है हैज़ अग्रीड, रेसिप्रोकल मतलब एक हाथ दे एक हाथ ले, गिव एंड टेक। ये अग्री हुए इस काम को करने के लिए, तो अग्री प्लस में टू इन्फिनेटिव ऑलरेडी आप जानते हैं। चलो कह रहा है arguably the best feature of the ECTA though is the incorporation of a compulsory review mechanism at the end of 15 years. कह रहा है सबसे अच्छा फीचर, और कैसे, आर्ग्यूएबली, आर्ग्यूएबली मतलब जिस चीज़ को आर्ग्यूमेंट के जरिए प्रूव किया जा सके। कह रहा है अगर लॉजिक की बात करें, आर्ग्यूमेंट की बात करें, तो सबसे अच्छा फीचर जो है, सबसे अच्छा गुण जो है इस एग्रीमेंट का, हालांकि वो ये है दो इज, हालांकि वो ये है दो इज, क्या वो कि इनकॉर्पोरेशन जो है, शामिल कर लेने का जो काम है एक कंपलसरी रिव्यू मैकेनिज्म को, रिव्यू के सिस्टम को पंद्रह सालों के अंत में। ये सबसे अच्छा फीचर है। पंद्रह साल बाद दोनों कंट्रीज अपना अपना हिसाब लगाएंगी और फिर चेक करेंगी इसको कंटिन्यू करना है या नहीं करना है ना। तो ये सबसे अच्छा फीचर होने वाला है। सबसे अच्छे फीचर की वो इज इनकॉर्पोरेशन मतलब इंक्लूजन, आर्ग्यूबली आप जानते हैं something which can be proved with the argument, can be proved with the help of arguments, है ना। चलो लास्ट सेंटेंस हमारा, कह रहा with past FTAs having proved less than beneficial to domestic industry, India's negotiators have set a meaningful precedent in including the feature to periodically reappraise the economic gains from the from such trade pacts. कह रहे के साथ ही विद पास्ट में होने वाले एफ टी एस के, और क्या होने के साथ ही, इनके प्रूव हो जाने के साथ ही, साबित हो जाने के साथ ही, और क्या बेनिफिशियल से बहुत कम, लेस देन बेनिफिशियल, है ना, और किसके लिए, हमारी डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज के लिए। कह रहा है ऐसे एग्रीमेंट जब भी किए हैं पास्ट में, उन सभी के हमारे देश की इंडस्ट्री के लिए खराब प्रूव हो जाने के साथ ही हुआ क्या, कह रहा है इस बार इंडिया के जो निगोशिएटर्स थे, जो निगोशिएट करने वाली टीम थी, उन्होंने सेट कर दिया है एक बहुत ही मीनिंगफुल सार्थक सी मिसाल को, प्रेसिडेंट को, और किसमें भाई शामिल करने में इस फीचर को, इस गुण को ये मैकेनिज्म वाला, ताकि पीरियोडिकली रीअप्रेज कर पाएँ, जायजा ले पाएँ, असेस कर पाएँ आर्थिक नफ़ों को, इकोनॉमिक गेन्स को ऐसे ट्रेड पैक्ट से। आगे बात समझ में? तो ये बड़ा अच्छा फीचर है इंडियन निगोशिएटर्स ने जो लेकर के आए हैं, क्योंकि हमें बार बार घाटा होता है ऐसे एग्रीमेंट से, लेकिन इस बार हम ढंग से स्टडी कर पाएंगे हर पंद्रह साल से क्या हमें मिल रहा है, क्या हमारा जा रहा है। निगोशिएटर्स की वो हैव सेट। लास्ट वाली लाइन ही इस आर्टिकल की पूरी टोन को लिख रही है, क्योंकि यहाँ पे बहुत अच्छी जो है ना प्रशंसा की गई है इनकी, तो प्रशंसनीय टोन में, मतलब समझ गए ना, प्रेजिंग टोन में आर्टिकल लिखा हुआ है, यहीं से आप टोन पकड़ सकते हो। अ, चलो इसमें और कुछ देखने वाला है नहीं सिवाय इस वर्ड के, प्रेसिडेंट। फटाफट से देख लो, प्रेसिडेंट और एक दूसरा वर्ड है प्रेसिडेंस। प्रेसिडेंट का मतलब होता है मिसाल, पैराडाइम, एग्जाम्पलर, पैरागॉन, और प्रेसिडेंस का मतलब होता है किसी के लिए वरीयता, प्रायोरिटी, है ना, प्रायोरिटी, प्रेफरेंस, वरीयता, किसी चीज़ के लिए खास प्रेफरेंस। अब ये दोनों वर्ड्स अलग हैं, इनको फटाफट अपने यूज़ करेंगे इस छोटे से क्विज में, ठीक है। बाय गिविंग प्रेसिडेंट या precedence to the lives and livelihoods of people over economic interest of the corporate, the government has set a healthy precedent और प्रेसिडेंस। कह रहा दे करके वरीयता को, प्रेफरेंस को, प्रायोरिटी को, जानों को, रोजगारों को, गरीब लोगों के, और किसके ऊपर वरीयता दी? ये वरीयता दी इकोनॉमिक इंटरेस्ट के ऊपर, आर्थिक भलों के ऊपर, कॉरपोरेट के। कह रहा है गरीब लोगों के रोजगार को ज़्यादा वरीयता दे करके, ज़्यादा प्रायोरिटी दे करके। ऑफ कोर्स यहाँ पे बात हो रही है प्रेसिडेंस की, ठीक है ना, प्रेसिडेंस की। हुआ क्या, हमारी कोर्ट ने एक बहुत ही हेल्दी, एक बहुत ही अच्छी सी मिसाल को खड़ा किया है। तो यहाँ पे मिसाल चाहिए तो ऑफ कोर्स यहाँ पे आएगा प्रेसिडेंट, ठीक है ना। दोनों वर्ड्स एक जैसे दिखने लगते होंगे आपको देखने में, लेकिन अलग हैं। ये है वरीयता, प्रेफरेंस, ये है मिसाल, प्रेसिडेंट। चलिए यहीं रैपअप करेंगे आज के सेशन को। आ जाओ फटाफट से अपने क्विज पे। बहुत ही अच्छा सेशन था, बहुत मीनिंगफुल था, आ, खास करके वोकैबुलरी। कौन से क्वेश्चन आप कर सकते हो मैं पहले वो देख लूँ। हैमर आउट, मुझे नहीं लगता कोई भी लड़का या लड़की इसका सवाल अब ना दे पाए, मुझे नहीं लगता, सबको आना चाहिए। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर आप खुद करेंगे, कमेंट सेक्शन में रखा है आंसर, फर्स्ट कमेंट से जा करके निकाल लो, मैच करने के लिए निकाल लो, पहले खुद से करो। सेकंड थर्ड फोर्थ में क्वेश्चन आपको मिलेगा एक जो है क्लोज टेस्ट। सेकंड में प्रेसिडेंट और प्रेसिडेंस, गैमेट और ट्रैक्शन, चारों में से कौन सा वोकैबुलरी वर्ड सेट बैठेगा ये आपको सेकंड वाले में बताना है, ठीक है। यार क्या कर दिया मैंने, गलती कर दी क्या? ये सेकंड है, ये थर्ड है और ये सर फोर्थ है, ठीक है। चलो गलती होगी। सेकंड वाले में आपको प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंस, गैमेट और ट्रैक्शन में से एक वर्ड को पकड़ना है। आराम से देख लो, कोशिश कर लो। कमेंट सेक्शन में हिंट के साथ मैं आंसर डाल रहा हूँ मैं, हिंट के साथ, है ना। थर्ड वाले में आपको चेक करना है अग्री के बाद में क्या लगाएं, ऑन लगाएं, एट लगाएं, टू लगाएं, विद लगाएं, तो देख लो क्या लगाना है ना, करवा दिया आपको। चौथे वाले में मैंने आपको बताया कि क्रिटिकल टू के बाद में किस टाइप की वर्ब को यूज़ करोगे, तो ये स्क्रीनशॉट आपके सामने है। Linked to, restrict to, critical to, resort to, किस टाइप के फ्रेज है भाई ये, चेक कर लो और सही वाली वर्ब को निकाल लो, चारों में से कौन सी लगेगी, है ना, फोर्थ वाले में। पांचवा कॉम्प्रिहेंशन का क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी चीज़ इस पूरे एग्रीमेंट का फीचर नहीं है। पहला, कम होते हुए कर यानी कि टैक्सेस, ऑस्ट्रेलिया के एक्सपोर्ट हो गए छियानवे परसेंट से, इंडिया के हो गए पचासी परसेंट से। दूसरा, नेचुरल पर्सन्स की ईजी मूवमेंट। तीसरा, एक दूसरे की दे आतले एक आतले दे दूसरे आतले वाली रेसिप्रोकल ईजिंग जो है वीज़ा की नॉर्म्स की। और चौथा, एक रिव्यू मैकेनिज्म हर पंद्रह साल के एंड में। देखो आपको देखने में लग रहा होगा चारों बातें ही इस एक्ट में, इस जो है पैक्ट में आती हैं, इस ट्रेड एग्रीमेंट में आती हैं, लेकिन एक बात इनमें से नहीं आती, ढूंढ सकते हो आप। चलो, ये जो पहला वाला देख रहे हो ना, ये मैंने उल्टा लिखा हुआ है। उल्टा कैसे लिखा हुआ है? होगा ये कि इंडिया तो छियासी परसेंट छोड़ेगा, पचासी परसेंट, ऑस्ट्रेलिया हमारे छोड़ेगा छियानवे परसेंट। इंडिया माल जब जाएगा, इंडिया माल लेके, तो छियानवे परसेंट चीज़ों पर ऑस्ट्रेलिया टैक्स नहीं लगाएगा, ऑस्ट्रेलिया लेकर के आएगा तो हम पचासी परसेंट पे नहीं लगाएंगे। लेकिन मैंने यहाँ पे उल्टा किया हुआ है, ऑस्ट्रेलिया लेके आएगा तो हम छियानवे पे नहीं लगाएंगे और इंडिया लेके जाएगा तो ऑस्ट्रेलिया पचासी पे नहीं लगाएगा। ऐसा नहीं है, बिल्कुल उल्टा है। ये छियानवे यहाँ आना चाहिए, पचासी यहाँ आना चाहिए, समझे? ध्यान से देखोगे तो फर्स्ट ऑप्शन गलत है, बारीकी से देखा जाएगा तो ये गलत आपको मिलेगा। चलिए, इसका आंसर हो गया ए, बाकी चार के रखे हैं फर्स्ट कमेंट में, जाओ जाके चेक कर लो। चलिए, आउट ऑफ फाइव कितने मार्क्स मिले ज़रूर से बताना कमेंट सेक्शन में। कोई क्वेरी हो आपकी वो भी डाल सकते हो। ऐप पे अभी सभी कोर्सेज अवेलेबल हैं, एसएससी, बैंक और राइडिंग स्किल्स, फ़ायदा आप उनका ले सकते हो। ऐप से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो, अ, ये नंबर है व्हाट्सअप, इस पे आप मैसेज डालें, मेरी टीम रिप्लाई कर देगी। Until then signing out.